अगर आप एक विंडोज़ यूज़र हो और अगर आपके कंप्यूटर से Files ऑटोमेटिकली डिलीट होते जा रहे हैं तो विंडोज़ में अवेलेबल एक सेटिंग की वजह से ये प्रॉब्लम प्रोबेबली आपके साथ हो सकती है। इसके अलावा भी कुछ और भी चीज़ें हैं जिसकी वजह से Files ऑटोमेटिकली कंप्यूटर से डिलीट हो जाते हैं, उसके बारे में भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो आइए आज की इस वीडियो में देखते हैं कि ऐसा कौन सा सेटिंग है जिसको आप चेंज करके आप किस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हो और किस किस वजह से Files ऑटोमेटिकली विंडोज से डिलीट होते जाते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सौम्यजीत, आप देख रहे हैं GEEKY SOUMYA YouTube channel. चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो Files जो ये डिलीट हो जाते हैं ये कोई प्रॉब्लम हम नहीं कह सकते। कुछ केसेस में ऑब्वियसली ये बेसिकली एक सेटिंग की वजह से होती है। विंडोज़ में एक फीचर आता है जिसका नाम है storage sense. इसका काम है ऐप्स की टेम्पोररी Files को डिलीट करना, विंडोज़ में जो टेम्पोररी Files कॉन्स्टेंटली बनते जाते हैं उनको डिलीट करना, रेगुलर बेसिस पे रिसाइकल बिन को क्लीन करना और साथ ही ब्राउजर की जो टेम्पोररी Files है उनको भी डिलीट करना, ताकि आपके कंप्यूटर में मैक्सिमम स्टोरेज स्पेस खाली हो सके। सिर्फ यही नहीं, storage sense के जरिए विंडोज़ आपके कंप्यूटर की जो डाउनलोड फोल्डर है उसका भी कंटेंट्स को डिलीट कर सकता है। विंडोज़ के हिसाब से डाउनलोड फोल्डर की जो कंटेंट्स हैं वो टेम्पोररी Files है। तो जिस सेटिंग की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, अगर वो ऑन रह जाए तो पीरियडिकली आपके जो डाउनलोड फोल्डर है उसके कंटेंट्स डिलीट होते रहेंगे। तो आइए देखते हैं कि इस सेटिंग को आप कैसे रिकॉन्फ़िगर कर सकते हो। तो इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए आप सिंपली अपने कंप्यूटर की सेटिंग्स में जाइए। सेटिंग्स में आप कैसे जाओगे, आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो या फिर आप विंडोज़ और आई को एक साथ प्रेस कर सकते हो। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे सेटिंग्स ओपन हो चुकी है। अब मुझे यहाँ पे जाना है सिस्टम कैटेगरी में। यहाँ पे आने के बाद मुझे सिंपली जाना है स्टोरेज टैब में। तो स्टोरेज में जाके आप यहाँ पे सबसे पहले जो ऑप्शन देख सकते हो वो है storage sense को ऑन या फिर ऑफ करने की। तो अगर आप यहाँ पे इसको ऑफ कर देते हो तो डायरेक्टली पूरा का पूरा storage sense feature he of हो जाएगा, जो कि आपको नहीं करना है। आपको storage sense को रिकॉन्फ़िगर करना है। तो मैं इसको यहाँ पे सिंपली ऑन कर देता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे जाता हूँ कॉन्फ़िगर storage sense और रन it now पे। यहाँ पे आपको कुछ और नए ऑप्शंस मिलेंगे जो कि सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, फिर भी मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो आपको storage sense को ऑन या फिर ऑफ करने की ऑप्शन मिलती है। जैसे कि अगर आप इस स्विच को इस पोजीशन पे कर देते हो तो storage sense ऑफ हो जाएगा और इस पोजीशन पे ये ऑन रहेगा। साथ ही कब storage sense को एक्टिवेट होना है उसके लिए भी यहाँ पे ऑप्शन दी गई है, जैसे कि during low disk space, every month, every week, every day. तो ऐसे यहाँ पे ऑप्शंस दी गई हैं। मैंने यहाँ पे personally during low disk space को सिलेक्ट करके रखा है ताकि जब भी यहाँ पे मेरे कंप्यूटर में स्टोरेज की कमी हो तो storage sense यहाँ पे एक्टिवेट हो जाए और जितना भी हो सके यहाँ पे टेम्पोररी Files को क्लीन कर दे ताकि मुझे मैक्सिमम स्पेस मिल जाए। उसके बाद यहाँ पे जो ऑप्शन आती है वो है टेम्पोररी Files की। टेम्पोररी Files के अंदर आपको यहाँ पे सबसे पहले एक टिक देखने को मिलेगी जहाँ पे ये बताया जा रहा है delete temporary files that my apps aren't using. यहाँ पे आपको टिक को रख के छोड़ देना है, इसको आपको ऑफ नहीं करना है। Then यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन मिलती है delete files in my recycle bin if they have been there for over 30 days, 60 days, 14 days, 1 day और नेवर। तो इसका मतलब यही है कि अगर रिसाइकल बिन पे कोई फाइल पड़ी हुई है जो आप यूज़ नहीं कर रहे हो तो उसको यहाँ पे storage sense ऑटोमेटिकली डिलीट कर देगा। कब डिलीट करेगा उसका यहाँ पे ऑप्शंस दे रखा है। अगर आप यहाँ पे नेवर कर देते हो तो कभी भी आपका रिसाइकल बिन खाली नहीं होगा, और अगर यहाँ पे 1 डे करते हो तो एक दिन में खाली हो जाएगा, 14 दिन करते हो तो 14 दिन में खाली हो जाएगा, 30 डेज करते हो तो 30 दिन में खाली हो जाएगा, 60 डेज करते हो तो 60 डेज के अंदर खाली हो जाएगा। तो मैं पर्सनली 30 डेज को ही रखना प्रेफर करता हूँ। इसके बाद आता है हमारा इंपॉर्टेंट ऑप्शन जिसके लिए ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद था। यहाँ पे है delete files in my download folder if they have been there for over never, 1 day, 14 days, 30 days और 60 डेज। तो इसका मतलब यही है कि डाउनलोड फोल्डर के अंदर जो भी Files पड़ी हुई है उसको यहाँ पे storage sense कब डिलीट करेगा, कभी डिलीट नहीं करेगा, एक दिन के अंदर डिलीट कर देगा, 14 दिन के अंदर कर देगा, 30 दिन के अंदर कर देगा या फिर 60 डेज के अंदर कर देगा। तो ऐसे यहाँ पे ऑप्शंस दे रखा है, आपको यहाँ पे सिंपली इसको नेवर करके ही छोड़ देना है अगर आप ऐसा चाहते हो कि आपके डाउनलोड फोल्डर की कोई भी कंटेंट डिलीट ना हो। यहाँ पे ये बताने वाली बात है कि जो storage sense है ये सिर्फ आपके डाउनलोड फोल्डर को इफेक्ट करता है, बाकी के जो फोल्डर्स है, जो Files है आपके सिस्टम में, उनको ये इफेक्ट नहीं करता है। तो इसके ऊपर हम थोड़ी देर बाद बात करेंगे। तो ये तो हुआ कुछ ऑटोमेटिक फीचर। अगर आपको अभी storage sense को यूज़ करके अपने टेम्पोररी Files को अपने सिस्टम से क्लीन करना है तो आप यहाँ पे क्लीन now पे क्लिक कर सकते हो। तो जैसे कि मैंने कर दिया है तो ये सारे के सारे जो टेम्पोररी Files है उनको क्लीन कर देगा। सिर्फ यहाँ पे डाउनलोड फोल्डर्स की जो कंटेंट रहेगी वो क्लीन नहीं होगी। तो ये प्रोसेस होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। ओह, ये कंप्लीट भी हो चुका है। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया कि storage sense कैसे काम करता है, कैसे आपको सारी सेटिंग्स के अंदर टॉगल करनी है। यहाँ पे आप एक और ऑप्शन देख सकते हो, वन ड्राइव के रिगार्डिंग भी कुछ सेटिंग्स है जो कि आपको यहाँ पे छेड़छाड़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है, जैसा यहाँ पे है ऐसा यहाँ पे रख दीजिएगा। यहाँ पे ये बात ज़रूर इंपॉर्टेंट है, अगर आपके कंप्यूटर से Files ऑटोमेटिकली डिलीट हो रहे हैं तो हम यहाँ पे पूरा का पूरा ब्लेम storage sense को नहीं कर सकते। storage sense सिर्फ डाउनलोड फोल्डर के अंदर की डाउनलोडेड कंटेंट्स को डिलीट करता है। इसके अलावा जो अदर यहाँ पे फोल्डर्स है या फिर Files है या फिर जो अदर ड्राइव में जो फोल्डर Files है उनको इफेक्ट नहीं करता है।
तो प्रोबेबली किसी तरह का कोई वायरस या फिर मैलवेयर की वजह से भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपने कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया था जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो रही है, या फिर बहुत बार जो हमारा एंटीवायरस प्रोग्राम्स है उनकी वजह से भी ये प्रॉब्लम होती है। एंटीवायरस प्रोग्राम जैसे कि आप सब जानते ही हो कि वायरस डेफिनेशन के ऊपर वर्क करता है, तो अगर किसी फाइल की काम करने का तरीका उस एंटीवायरस प्रोग्राम में अवेलेबल वायरस डेफिनेशन के साथ मैच कर रहा है तो वो उस फाइल को डिलीट कर देता है। जो एंटीवायरस प्रोग्राम है वो उस फाइल को डिलीट कर देता है ये सोच के कि वो वायरस है। अब यहाँ पे वो वायरस हो भी सकता है ना भी हो सकता है। अगर यहाँ पे वो फाइल आपने इंटरनेट से डाउनलोड किया था तो हो सकता है वो वायरस हो, और अगर उस फाइल को आपने खुद से क्रिएट किया था तो वायरस नहीं होगा। पर फिर भी अगर यहाँ पे एंटीवायरस प्रोग्राम डिलीट कर रहा है तो उसको वायरस की तरह लग रहा है। तो हम एंटीवायरस प्रोग्राम्स को अभी सीन से हटा देते हैं, बाकी की चीज़ों को लेकर बात कर लेते हैं कि जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर आपके कंप्यूटर में कोई मैलवेयर या फिर कोई वायरस आ गया है तो इसकी वजह से प्रॉब्लम हो सकती है। तो अगर ऐसा आपको लग रहा है तो आप एक बार अपने सिस्टम में फुल सिस्टम स्कैन को रन कर दीजिए, जिससे अगर एंटीवायरस प्रोग्राम आपकी सिस्टम की वायरस को डिटेक्ट कर लेता है तो उसको डिलीट कर देगा या फिर उस वायरस को ख़त्म कर देगा। अगर आपके सिस्टम में कोई एंटीवायरस प्रोग्राम डाला नहीं है तो विंडोज़ डिफेंडर से भी आप स्कैन कर सकते हो, पर विंडोज़ डिफेंडर इस मामले में उतना बढ़िया नहीं है, पर हाँ आप इसको यूज़ कर सकते हो। विंडोज़ डिफेंडर से भी आप स्कैन करके जो वायरस वगैरह है उसको क्लीन करने की कोशिश कर सकते हो। और अगर किसी थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर की वजह से ये प्रॉब्लम हो रही है और अगर आपको पता नहीं चल रहा है तो आप एक बार अपने विंडोज़ मशीन को एक बार सेफ मोड पे बूट कीजिए। सेफ मोड में बूट करने के बाद आपको यहाँ पे पता चल जाएगा कि Files ऑटोमेटिकली डिलीट हो रहे हैं या फिर नहीं। अगर डिलीट हो रहे हैं तो कोई और प्रॉब्लम होगी, अगर डिलीट नहीं हो रहा है तो यहाँ पे किसी तरह कोई वायरस भी हो सकता है, हाँ कोई वायरस भी हो सकता है, और साथ ही कोई सॉफ्टवेयर की वजह से भी प्रॉब्लम हो रही है तो ऐसा भी हो सकता है। तो आप यहाँ पे थोड़ा सा सोच के देखिए कि आपने रिसेंटली कौन से कौन से सॉफ्टवेयर्स को इंस्टॉल किया था, उसके हिसाब से आप उन सॉफ्टवेयर्स को अनइंस्टॉल कर सकते हो, या फिर आपने अगर पहले अपने सिस्टम की बैकअप बना के रखा था तो उसको आप सिंपली रिस्टोर भी कर सकते हो। सिस्टम रिस्टोर ऑप्शन से आप अपने सिस्टम को वापस से रिस्टोर करके प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। और अगर ये सब कुछ करने के बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, फिर भी आपके Files डिलीट होते जा रहे हैं, तो आप अपने विंडोज़ कंप्यूटर को पूरा का पूरा फॉर्मेट मार दीजिए और वापस से विंडोज़ को इंस्टॉल करके सारे के सारे प्रोग्राम्स को इंस्टॉल कीजिए, तो मे भी आपका प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो जाए। और हाँ, जो ये Files यहाँ पे डिलीट हो रहे हैं, Files की जो ये प्रॉब्लम है, ये बहुत बार स्टोरेज डिवाइसेस की वजह से भी होती है। हार्डवेयर फेलियर भी हो सकता है, जैसे कि अगर आपका हार्ड ड्राइव ख़राब हो जाए या फिर आपका SSD वगैरह ख़राब हो जाए तो भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो मैंने यहाँ पे आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स बताए जिसकी वजह से ये डिलीट होने की प्रॉब्लम होती है। अब यहाँ पे मैं आपको गारंटी से तो कुछ नहीं कह सकता कि हाँ यही प्रॉब्लम है, इसको आप देखिए तो आपका प्रॉब्लम सही हो जाएगा। मैं जस्ट आपको कुछ पॉइंट्स बता सकता हूँ। इनमें से सबसे पहला है एंटीवायरस। एंटीवायरस की वजह से भी प्रॉब्लम होती है। बहुत बार तरह तरह के वायरसेस की वजह से भी प्रॉब्लम होती है, वायरस या फिर मैलवेयर की वजह से भी प्रॉब्लम होती है।
बहुत बार किसी तरह का कोई सॉफ्टवेयर की वजह से भी प्रॉब्लम होती है जो आपने गलती से इंस्टॉल कर दिया है या फिर अपने मर्जी से ही इंस्टॉल किया है पर उसका वर्क करने का तरीका आपको पता नहीं है, ऐसे इसी की वजह से भी होती है। और बहुत बार यहाँ पे स्टोरेज डिवाइसेस की फेलियर की वजह से भी ये प्रॉब्लम होती है। तो मैंने आपको सारे के सारे पॉइंट्स बता दिए हैं। अब मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको कौन सा प्रॉब्लम लग रही है अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम हो रही है तो। अगर आपके Files ऑटोमेटिकली डिलीट होते जा रहे हैं तो यहाँ पे कौन सा प्रॉब्लम है वो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और हाँ, storage sense को आप मत भूलिएगा, क्योंकि storage sense जो है वो यहाँ पे डाउनलोड फोल्डर की कंटेंट्स को डिलीट कर सकता है और बाकी के जो फोल्डर है, बाकी के जो यहाँ पे ड्राइव्स हैं उनमें से कुछ भी डिलीट नहीं करता है। तो इसी के साथ इस वीडियो को मैं समाप्त करता हूँ। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो के पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपके मन में कोई सवाल है तो मुझसे कमेंट सेक्शन में बेझिझक पूछ सकते हो, मैं उसको जरूर रिप्लाई करूंगा। इसी के साथ इस वीडियो को मैं समाप्त करता हूँ। देखने के लिए सबका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल है उसको भी जरूर टैप कर दीजिएगा। इससे होगा तो जब मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा तो नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो इसी के साथ इस वीडियो को मैं समाप्त करता हूँ। देखने के लिए सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Good bye.